डाइबिटीज के अंदर डाइट का बहुत बड़ा महत्व रहता है क्योंकि डाइबिटीज एक ऐसा कंडिशन है जिसके अंदर ब्लड के अंदर गुलकोस की मात्रा आवश्यक्ता से अधिक हो जाती है अब अगर आवश्यक्ता से अधिक हो जाती है तो इसको चार तरह से regulate किया जा सकता है पहला तो कैसे regulate किया जाता है कि body में जो insulin बनता है वो उस extra glucose को cell के अंदर डाल देता है तो वो जो cell के अंदर डालता है वहाँ पर वो energy produce करने के काम आता है अगर extra quantity होती है तो store हो जाती है glycogen के रूप में और भी अगर extra quantity है तो fat में store हो जाती है तो जब कभी nutrition, food की कमी पड़ेगी energy की कमी पड़ेगी तो उस reserve store को body utilize करती है दूसरा तरीका होता है कि liver उसको triglyceride में convert कर देता है इसके करण cardiac complications बढ़ने लगते है तीसरा तरीका होता है कि अगर blood के अंदर sugar काफी बढ़ गया है तो वो possible है kidney से बाहर निकलना शुरू हो और ये जन्म देता है renal problems को future में जाके और चोथा सबसे बहतर तरीका है blood के अंदर glucose को regulate करने का कि हम अपना glucose का input ही control कर दें तो अब input को किस तरह से control किया जाए ये हम समझते हैं देखिए input को control करने के लिए दो तरह की diet का सहारा worldwide लिया जाता है एक है keto diet उसको हम समझेंगे और दूसरा तरीका है जो मैं recommend करता हूँ लोगों को that is low fat low carbohydrate density food with high fiber तो ये diet भी मैं आपको अलग से explain करूँगा और keto diet भी मैं पूरी तरह से explain करूँगा इसके साथ में हम ये समझेंगे कि कुछ एक food जो हैं एक common way में कौन से food safe हैं लेने के लिए और कौन से food में diabetes की अंदर risk है चाहे आप keto में जाएं चाहे आप low density carbohydrate diet को adopt करें जैसे example के लिए vegetables दोनों में ही safe हैं except few like potato उसके बाद में fruits जो हैं कुछ एक specific fruits जो हैं वो keto diet में safe हैं जैसे avocados हैं या फिर berries हैं या फिर oranges हैं तो ऐसे कुछ एक fruit हैं जो keto के अंदर safe हैं otherwise low density carbohydrate में सभी तरह के fruits safe हैं लेने के लिए उसके बाद में legumes, whole grain और high fiber cereals ये सारी चीजें safe हैं लेने के लिए और जो risky चीजें हैं किसी भी प्रकार की diet हो जो risky है जो ready to eat cereal है जैसे मैदा तो वो पूरी तरह से risky हैं उसके बाद में sugar या sugar के बनी हुई से बनी हुई चीजें जैसे beverages, cold drink वगेरा होते हैं उसके बाद में refined grain इसके अंदर जो इसकी मैदा की बनी हुई चपाती या नान वगेरा होती हैं french fries वगेरा है या फिर bakery product जो अक्सर sweet होते हैं और मैदा से बनते हैं तो ये सब जो है risky के अंदर आते हैं ठीक है तो ये तो एक common perception हो गया हलाकि इसके लिए मैं आपको एक glycemic index और glycemic load का भी chart available कराता हूँ नीचे दिये हुए button पे अगर आप चाहें तो प्रेस करके glycemic index glycemic load का chart पूरा मंगा सकते हैं जिसमें लगबग 200 item ऐसे हैं जो बताए गए हैं कि क्या safe है आपके लिए और क्या unsafe है तो उसमें आपको पूरी diet पे एकदम clarity आजाती है आप नीचे button प्रेस करके वो chart पूरा मंगा सकते हैं तो अब आगे हम देखेंगे कि keto diet और ये low density carbohydrate diet को दोनों में से क्या हमारे लिए अच्छा है और किस तरह से हम इसको adopt कर सकते हैं easily अपने life में और अपनी diabetes को control कर सकते हैं या reverse कर सकते हैं इसी के base पर ठीक है पर जब भी ये diet follow करें तो तयारी रखें इस बात की कि आपका blood sugar कितना है और वो हिसाब से अपने allopath medicine के doses set करें अदर्वाइस क्या होगा आपकी तेजी से diabetes नीचे जाएगी आप full dose के अंदर दवाई ले लेंगे और आप hypoglycemia में चले जाएंगे बेहोश हो जाएंगे तो वो जड़ा विशेश ख्याल रखें आप या ऐसा भी ना करें कि आप अपनी diabetes की medicine छोड़ दें और आपका glucose level बढ़ जाए तो वो भी risk होगा तो proper monitoring के साथ में diet को follow करें तो आपको diabetes को control और reverse करने के अंदर help मिलेगी और इसमें एक बहुत बड़ा रोल जो है intermittent fasting का भी है fasting के लिए मैं किसी दिन और अलग से clipping बना करके आपको दूँगा जो intermittent fasting है उस पर पर आज हम keto और low density carbohydrate diet का concept पूरा समझेंगे तो keto diet जो है वो basically एक group keto diet को पूरी तरह से safe मानता है diabetes के अंदर और दूसरा group जो है low density carbohydrate diet को भी safe मानता है तो दोनों ही तरह के concept हैं मैं आपको दोनों ही चीज़े बताऊंगा keto diet के अंदर basically concept क्या है वो हम समझें body के अंदर source of energy दो है एक है carbohydrate और दूसरा है fat पर हमारे food के अंदर naturally carbohydrate का percentage इतना high है कि हमारी body पूरी तरह से अकस्टम रहती है carbohydrate से energy लेने के लिए और हम इतना carbohydrate consume करते हैं कि वो carbohydrate insulin के कारण cell के अंदर जाकर के glycogen और even fat में store होना शुरू हो जाता है अब या तो हम energy लेले carbohydrate से पर इसमें diabetes में क्या होता है cell resistant हो जाती है insulin के लिए जिसके कारण ये carbohydrate cell के अंदर जा नहीं पाता और body को energy मिल नहीं पाती ऐसे में हमको medication लेने पड़ते हैं जो cell की insulin के लिए sensitivity को बढ़ाते हैं या फिर body के अंदर insulin को बनाना बढ़ाते हैं जो वापस से force कर सके उस cell को glucose को अंदर लेने के लिए तो ऐसी इस्थिती में हम जब जब carbohydrate खाएंगे वो क्या करेगा? insulin के level को stimulate करेगा तो अगर हम insulin बढ़ता चला जाएगा थोड़ी बहुत मात्रा में गुलकोज अंदर जाएगा बजाए उसके हम क्या करें? हम fat से अपनी energy लेना शुरू करें fat convert होता है ketones में और ये ketones energy देती है and body cells prefer this more ज़्यादा पसंद करती है ketones से energy लेने के लिए पर हमारी body अकस्टम किस से है? गुलकोज से तो हम diet के अंदर क्या change करते हैं इसमें? हम carbs को cut कर देते हैं carbs कितने cut करते हैं? up to 5% only normal diet के अंदर 50 to 60% carbohydrate होता है इसको हम reduce करके 5% पे ले आते हैं 50 to 60% का आप मतलब समझ रहे हैं? एक male को 2000 to 2500 किलो कैलरी की आवश्यक्ता होती है female को लगबग 2000 किलो कैलरी की आवश्यक्ता होती है तो करीब 1000 से 1500 कैलरी के हम carbohydrate रोज खाते हैं मतलब 2800 से 3500-400 ग्राम तक 3500 ग्राम तक carbohydrate से हम energy लेते हैं और इस carbohydrate के लिए insulin को मेहनत करना पड़ती है उसको काम पर लगाये जाता है अब यही carbohydrate हमको cut down करके 5% के उपर लाने होते हैं keto diet में तो अगर carbohydrate body में जाएंगे ही नहीं तो insulin से कोई लेना देना ही नहीं रहेगा gradually जो cell के अंदर insulin पड़ा हुआ है cell के अंदर जो glucose पड़ा हुआ है वो utilize होना शुरू होगा glycogen utilize होना शुरू होगा फिर body क्या करेगी जब उसके पास में energy का source नहीं बचेगा then it will start taking energy from fat fat को utilize करना शुरू करेगी तो हम keto diet के अंदर क्या करेंगे protein को कर देंगे 20-25% और fat का percentage होगा 72-75% तो ये जब fat का percentage बढ़ेगा तो body will start using fat as a primary source of energy और ऐसा condition में अगर आप 1200 किलो कैलरी का diet लेते हैं तो body के अंदर जो fat पड़ा हुआ है वो भी utilize होना शुरू होगा और ऐसा condition में over a period of time cell का sensitivity glucose के लिए regain होना चालू होगा ठीक है और आपके जो doses है medicine के वो भी तेजी से नीचे आना शुरू होगे क्योंकि उदर carbohydrate तो है ही नहीं तो जब carbohydrate ही नहीं है तो हमको इतने heavy medicines लेने की जरूरत ही नहीं है so this is the concept of keto diet पर keto diet में सबसे बड़ा issue आता है volume का अगर हम 1200 या even 2000 kilo calorie की भी अगर माल लीजे कोई lean and thin person है और वो पूरी calorie अपनी keto diet से ही लेना चाहते हैं तो उसके लिए अगर 2000 calorie भी उनको लगने वाली है तो उसके अंदर volume इतना कम बनता है practically difficult हो जाता है keto diet के उपर manage कर पाना क्यों difficult हो जाता है क्योंकि हमारे इंडिया के अंदर maximum लोग जो है vegetarian है तो veg के अंदर maximum carbohydrate आता है अगर हम उसको avoid करने जाते हैं carbohydrate को तो हमारे पास में बहुत limited option रह जाते हैं और क्योंकि cereal सारे हट जाएंगे उसके अंदर fruits सारे हट जाएंगे except 4-5 fruits जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताएं vegetables सारी रह जाएंगी पत्तेदार भाजियां vegetables या फिर cucumber, बैंगन ये सब आपके diet का part होंगे आलू आप ले नहीं सकते हाला कि आलू आप किसी में भी नहीं ले सकते परन्तु जो लोग non-vegetarians होते हैं उनको एक protein का अच्छा source मिला हुआ रहता है इदर used to take chicken, mutton fish उनके लिए वो सारे options रहते हैं non-vege के तो उससे उनको सारे vitamins minerals मिलते रहते हैं पर यहाँ veg diet के अंदर जो option रह जाता है vitamins और mineral का वो रह जाता है green leafy vegetables only तो इस condition के अंदर I prefer low density carbohydrate diet which is full of fiber and which is less of fat तो वो diet मैं आपको इसके बाद मैं बताऊँगा अब यह है low density carbohydrate and high fiber diet इसके अंदर हम क्या करेंगे breakfast के अंदर weight का 1% fruit से लेंगे weight का 1% fruit मतलब अगर किसी का weight 70 kg है तो वो maximum 700 grams तक fruits consume कर सकते हैं with green or black tea milk milk totally prohibited है all animal products are prohibited तो milk prohibited रहेगा इसमें 700 gram तक fruit ले सकते हैं और आपको यह जानना जरूरी है कि किसी भी प्रकार के fruits diabetes के अंदर safe है मैं एक separate आपको clipping बनाऊँगा जिसके अंदर बताऊँगा कि fruits पर आज तक क्या-क्या human trials हुए हैं और किस तरह से fruits आपको diabetes के अंदर नुकसान नहीं करते ठीक है तो fruits से आपको क्या-क्या मिलेगा यहां पर antioxidant fiber definitely low carb आप बोलेंगे low carb से आप convinced शायद ना भी हो मैं आपको उसके बारे में भी बताऊँगा साथ में vitamins, minerals और साथ में water इसके रहता ही है अब जहां तक सवाल रहा low carbs का आप समझ के लें चपाती बनाते हैं 35 gram की उसके अंदर 25 gram carbohydrate होता है जो आपको 100 kilo calorie देता है ठीक है वहीं पर अगर 100 gram fruit है तो उसमें 4 से 20 gram तक कार्ब होता है यहां पर 25 gram के अंदर 25 gram मतलब एक चपाती जो 35 gram की है उसके अंदर 25 gram carbohydrate है और वहीं आप fruits को compare करेंगे तो 4 से 20 gram तक कार्ब होता है बनाना और मैंगो में जाएंगे न तो यह आपको 16 से 20 gram कार्ब होता होगा 100 gram के अंदर जबकि बाकी के जो fruit है जो citrus fruits हैं उनमें 4 gram से यह शुरू होता है तो इतनी लोके जैसे तरबूज है उसके अंदर 4 gram carbohydrate है तो इतना कम उसका glycemic load है जबकि यहां पर grains का glycemic load काफी ज़ादा होता है तो fruits जो हैं वो पूरी तरह से safe हैं तो breakfast में weight का 1% हमारे को fruits लेना है सुबह उठने से लेकर के breakfast तक only fruits का breakfast करें green tea ले black tea ले साथ में उसमें stevia यूज करें sugar की जगे पे sugar use ना करें sweetener यूज करें ठीक है अब हम लोग आते हैं lunch के उपर अच्छा यह जो आपने 700 grams of fruit लिया इसमें आपको calorie energy कितना मिलेगा energy आपको मिलेगा 350 kilo calorie और इसके अंदर carbohydrate कितना मिलेगा max to max इसके अंदर आपको carbohydrate मिलेगा 50 grams about 50 grams ठीक है 50 gram से ज़्यादा आपको इसके अंदर carbohydrate नहीं मिलेगा अगर आपने high carbohydrate वाले भी अगर आपने use कर लिये तो भी यह 60 के उपर या 70 के उपर नहीं जाएगा carbohydrate ठीक है तो यह fruits ले इसके बाद में हम आते है lunch के उपर तो lunch के अंदर फिरम क्या करेंगे जो body weight है जैसे 70 kg है तो उसका 0.5% salads के रूप में लेंगे मतलब 350 gram ठीक है और साथ में इसके कुछ leaves, green leaves और 50 to 75 grams sprout for the protein तो यह पूरा add करेंगे तो यह लगभग हो जाएगा 450 grams to 500 grams of salad यह आपको total energy कितनी देगा? लगभग 100 kg कैलरी और यहाँ fruit से आपको कितनी मिलेगी? 350 kg कैलरी ठीक है? अब इसके बाद में जब यह आप salad पूरा ले लेंगे तो उसके बाद में आपको दाल या कोई भी भाजी जो आपकी आपना नॉर्मल बनती है वो dry wedge इसमें prefer करें leaves और 1 max 2 chapati यह आपका total lunch हो जाएगा इसमें calorie कितनी हो जाएगी? 100, 200, 300 यहाँ पर और और एड हो गई तो यह हो गए आपका lunch लगभग 400 से 455 kg कैलरी का और यही same आपका repeat होगा dinner तो यह total आपको कितना कैलरी मिलेगा? 400, 400, 800 और 1100, 1500 तो 1000 से 1200 किलो कैलरी जबकि आप पहले consume कितना करते होंगे? लगभग 1600 से 2000 कैलरी तो अब यह जब आपका calorie consumption कम होगा तो automatically आपके जो carbs हैं आप carbohydrate से लगभग लेते होंगे पहले 1000 से 1500 किलो कैलरी तो वो carbohydrate का load automatically reduce होकर के 50% रह जाएगा तो जब यह load 50% रहेगा तो वैसे वैसे आपकी insulin पर dependency कम होगी ठीक है? और इसमें percentage कैसे कैसे होगा? fat लगभग 20% up to 30% भी जा सकता है protein 20 to 30% और carb लगभग 40 to 50% तो यह combination में आएँगे और total input आपका घटेगा तो यह इस्थिती balance हो जाएगी आपकी automatically जो है blood sugar कम होना शुरू होगी और आपके जो diabetes के doses है वो slash हो जाएंगे और एक दिन आएगा within 3 days, 7 days, 1 month the day will come आपको आपके diabetes की दवाईयों को लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी या उसके doses काफी कम हो जाएंगे इसके साथ में आप nutritional supplement glucose free ले और glucose free से क्या होगा naturally आपके glands आपके insulin की sensitivity और आपका carbohydrate का absorption वो limit होगा तो वापस से आपको diabetes को manage करने में health मिलेगी तेंक यू